हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel determination study platform में। तो कैसे हैं दोस्तों, आशा है कि आप सभी लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को class 10th के Samajik vigyan में 70 में 70 नंबर की तैयारी सिर्फ एक वीडियो में कराने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर के अंत तक देख लीजिएगा। मैं पूरी गारंटी के साथ कहता हूँ कि पेपर आप लोगों का बिल्कुल ऐसा ही आने वाला है, छप के आएंगे ये सारे क्वेश्चन। देखिए इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, 70 में 70 नंबर की तैयारी करने वाले हैं दोस्तों, ठीक है ना। देखिए वन शॉट वीडियो होने वाला है ये हमारा, और इसमें हर तरह के प्रश्न जैसे एमसीक्यू हो गया यानी बहुविकल्पी प्रश्न हमारा हो गया, वर्णात्मक में फर्स्ट टाइप के प्रश्न जैसे आएंगे उन प्रश्नों को भी लेकर के आए हैं, फिर वर्णात्मक सेकंड टाइप के प्रश्न जो आएंगे जो 6 नंबर के होते हैं उन सारे प्रश्नों का जिक्र भी करेंगे। उसके बाद मानचित्र संबंधी प्रश्न जो आपके एग्जाम में डिटो जो पूछे जा सकते हैं उन्हीं प्रश्नों को लेकर के आए हुए हैं। आप सभी को सबसे पहले बता दें तो एमसीक्यू प्रश्न आपके एग्जाम में 20 नंबर का आने वाला है, यानी 20 क्वेश्चन रहेंगे आपके एमसीक्यू के। उसके बाद से वर्णात्मक प्रश्न की बात करें तो वर्णात्मक में आपके 4 प्रश्न रहेंगे और 4 नंबर के रहेंगे, तो 4 चौका 16 नंबर आपको यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। वर्णात्मक सेकंड टाइप, देखिए वर्णात्मक प्रश्न में दो टाइप के आपके प्रश्न होंगे। सेकंड टाइप जो होगा इसमें भी 4 प्रश्न रहेंगे, लेकिन चारों प्रश्न जो है 6-6 नंबर के रहेंगे, यानी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न रहेंगे। 6 और 4 का मल्टीप्लाई करेंगे 24 यानी 24 आ जाएगा, 24 मार्क्स आपको यहाँ से मिलने वाला है। और उसके बाद से मानचित्र संबंधी प्रश्न में कुछ नहीं करना होता है, जो भी प्रश्न मैं बताऊंगा उन प्रश्न को याद कर लीजिएगा, 10 में 10 नंबर आपको बिल्कुल पक्का है मानचित्र से, ठीक है। ये देखिए सारी चीजें जो है इसमें बताने वाले हैं, तो 70 में 70 नंबर की तैयारी अगर आपको करनी है इस वीडियो को आप लोगों को शुरू से लेकर के अंत तक देख लेना है, सारे डर खत्म हो जाएंगे। Samajik vigyan को लेकर के जो भी डर थे वो सारे डर खत्म हो जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बहुविकल्पीय प्रश्नों के बारे में। बहुविकल्पीय प्रश्न यानी एमसीक्यू प्रश्न, ठीक है। देखिए पहले प्रश्न से हम लोग शुरुआत करते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के लिए लेकर के आया। इस सीरीज को बनाने में बहुत टाइम लगा है दोस्तों, इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, पूरे यूट्यूब पर ऐसा वीडियो नहीं मिलेगा। पहला क्वेश्चन है फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? तो ऑप्शन नंबर 1 है 1688 में, दूसरा है और 1789 में, तीसरा है 1914 में और चौथा है 1939 में। एक बार आप सभी लोग कमेंट में भी बताइएगा कि आप लोगों को ये याद है कि नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। फ्रांस की क्रांति जो हुई थी 1789 ईस्वी में हुई थी, आप सभी लोग याद रखेंगे, ठीक है। कब हुई थी फ्रांस की क्रांति? 1789 ईस्वी में हुई थी। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं दोस्तों। सेकंड नंबर क्वेश्चन आपके पास है कि नेपोलियन का संबंध किस देश से था, ठीक है। तो देखिए नेपोलियन की बात की जाए, नेपोलियन बोनापार्ट का संबंध ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट होगा, फ्रांस से था। कहां से था? फ्रांस से। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि नेपोलियन की पराजय कब हुई थी? नेपोलियन बोनापार्ट जो था इसकी पराजय कब हुई थी, इसकी हार कब हुई थी? तो आप सभी लोग याद करेंगे 1815 ईस्वी में जो है इसकी पराजय हुई थी। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि चौरी चौरा कांड किस वर्ष घटित हुआ था? चौरी चौरा जो कांड था ना ये किस वर्ष घटित हुआ था? पहला ऑप्शन है वर्ष 1920 में, दूसरा है वर्ष 1921।
में, वर्ष 1922 में, वर्ष 1925 में। आप सभी को याद रखना है चौरी चौरा कांड जो है 1922 ईस्वी में घटित हुआ था। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर होगा। किसी को भी कोई प्रॉब्लम लगे आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप जब आप पीवाईक्यू के क्वेश्चन पेपर उठाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये सारे क्वेश्चन कितने इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? ठीक है, तो जो महात्मा गांधी थे ये दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? पहला ऑप्शन है वर्ष 1915 में, ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, तो इसको हम सही कर लेंगे। देखिए दक्षिण अफ्रीका से महात्मा गांधी जो थे भारत कब लौटे थे? 1915 ईस्वी में लौटे थे। तो आप सभी को यहाँ पे याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, छह नंबर क्वेश्चन हमारे पास है कि विश्व बैंक और आईएमएफ ने औपचारिक रूप से कार्य कब शुरू किया। देखिए विश्व बैंक और आईएमएफ की बात की जाए तो ये औपचारिक रूप से कार्य कब शुरू किए थे? जब हमारा देश आज़ाद हुआ था। तो ऑप्शन नंबर बी में देखिए उन्नीस सौ सैंतालीस, इसी समय तो हमारा देश आज़ाद हुआ था, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। आप लोग इसे याद रख सकते हैं कि हमारा देश उन्नीस सौ सैंतालीस में याद हुआ था और विश्व बैंक और आईएमएफ जो औपचारिक कार्य शुरू किए थे इसी समय किए थे। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपको किसी भी तरीके से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल पीली मिट्टी पाई जाती है। लाल पीली मिट्टी जो होती है ये कहाँ पाई जाती है? तो दक्कन के पठार में। आप लोग याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही ऑप्शन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आठ नंबर है कि निम्न में से कौन सी अजैविक संसाधन है। इनमें से अजैविक संसाधन की बात करें तो देखिए अजैविक संसाधन का मतलब होता है जिनमें जान न हो, जैसे चट्टाने, पशु, पौधे, मछलियाँ। पशु, पौधे, मछलियाँ में क्या होता है? जान होता है, जीव होते हैं ये, ठीक है, लेकिन चट्टानों में जान नहीं होता। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। जब जैविक संसाधन की बात करेगा तो ये सारे क्या हो जाएंगे? जैविक संसाधन हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन नौ नंबर है, सुंदरबन राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? सुंदरबन राष्ट्रीय पार्क का नाम तो आप लोगों ने सुना ही होगा, कभी भी जीके पढ़े होंगे तो ये सब ये सब चीजें आती ही हैं। ठीक है, तो सुंदरबन राष्ट्रीय पार्क जो है ये पश्चिम बंगाल में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा, पश्चिम बंगाल राज्य में सुंदरबन राष्ट्रीय पार्क स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास दस नंबर क्वेश्चन और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जलमंडल का कितना प्रतिशत भाग समुद्री जल के रूप में उपलब्ध होता है। समुद्री जल के रूप में जो है जलमंडल का कितना भाग उपलब्ध है, तो आप सभी को याद रखना है ऑप्शन नंबर सी संतानवे दशमलव पाँच प्रतिशत। ठीक है, और बाकी जो बचा हुआ जल का भाग है वो हमारे पीने योग्य है और बाकी सारा समुद्री जल के रूप में है। ठीक है, आशा करता हूं आपको ये दस प्रश्न अच्छे से समझ में आ गए होंगे। ये दस प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, और भी प्रश्न है हमारे पास, उनको भी देख लेते हैं। तो अब हम बात करते हैं ग्यारह नंबर प्रश्न के बारे में। तो ग्यारह नंबर प्रश्न है कि निम्न में से किस राज्य में सीढ़ीदार खेती होती है? कैसी खेती? सीढ़ीदार खेती किस राज्य में होती है? पहला ऑप्शन है हरियाणा में, दूसरा है पंजाब, उत्तराखंड या मणिपुर। आप सभी को याद रखना है पंजाब में। ठीक है, सीढ़ीदार खेती किस राज्य में होती है? पंजाब में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी रोपड़ की फसल है? रोपड़ की फसल इनमें से कौन है? गेहूं है कि चन्ना है कि गन्ना है कि मूंगफली है? इनमें से रोपड़ की फसल, देखिए धान तो होता है रोपड़ की फसल, उसी तरीके से गन्ना को गन्ना को भी हम रोपड़ की फसल मानते हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास तेरह नंबर प्रश्न है कि इनमें से कौन सी रबी की फसल है। आप सभी को पता होगा कि खरीफ की फसल के बोने का समय जून या जुलाई होता है और काटने का समय अक्टूबर तक जाता है, ठीक है। और इसी तरीके से जो रबी की फसल है वो अक्टूबर से लगभग बोई जाती है और अप्रैल में काट ली जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से जो रबी की फसल होती है वो चना आता है, ठीक है ना। रबी की फसल में कौन आता है, इसमें से चना आता है। और चावल, मोटे अनाज, कपास, ये सारे क्या हो गए, खरीफ की फसल हो गए। आशा करता हूँ कि ये तेरह प्रश्न आपको समझ में आ रहा होगा और सारे प्रश्न बहुत सिंपल है और बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, मैं बार बार बोल रहा हूँ, ठीक है। चौदह नंबर प्रश्न है कि संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं की मान्यता दी गई है। तो देखिए संविधान की आठवीं सूची में भाषाओं का जिक्र किया गया है, ठीक है, और उनमें कितनी भाषाओं की मान्यता प्राप्त हुई है, तो आप सभी को याद रखना है ऑप्शन नंबर सी बाईस भाषाओं की मान्यता दी गई है, ठीक है। किस अनुसूची में, आठवीं अनुसूची में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन आप सभी के सामने है कि निम्नलिखित में से कौन सा संघीय सूची का विषय है, ठीक है। इनमें से कौन सा जो है संघीय सूची का विषय है। पहला ऑप्शन है रक्षा, दूसरा है कृषि, तीसरा है व्यापार और चौथा है प्रजा के लिए शिक्षा या शिक्षा, ठीक है। तो आप सभी को याद रखना है ऑप्शन नंबर ए रक्षा, ये जो है संघीय सूची का विषय है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कौन सा है, ठीक है। इनमें से विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कौन है? पहला ऑप्शन है भारत, दूसरा है यूएसए यानी कि अमेरिका, तीसरा ऑप्शन है ब्रिटेन और चौथा है रूस। आप सभी को याद रखना है विश्व का जो सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है ना वो हमारा देश है यानी भारत। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। आशा करता हूं कि ये सोलह प्रश्न समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं दोस्तों। तो अब हम बात करते हैं सत्रह नंबर प्रश्न के बारे में। सत्रह नंबर प्रश्न हमारे पास है कि विकास का महत्वपूर्ण घटक है। जो विकास है ना, किसी भी देश की विकास का मुख्य घटक क्या है? पहला ऑप्शन है आय, दूसरा है औसत आय, तीसरा है राष्ट्रीय विकास और चौथा ऑप्शन है उच्च विकास। तो आप सभी को याद रखना है विकास का जो महत्वपूर्ण घटक है वो है आय। क्या है? आय, इनकम, ठीक है। तो इनकम होगा तो विकास होगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि निम्न में से किसको कृषि क्षेत्र कहा जाता है? कृषि क्षेत्र में कौन से आते हैं? प्राथमिक क्षेत्रक आते हैं, द्वितीय क्षेत्रक आते हैं, तृतीय क्षेत्रक आते हैं या चतुर्थक क्षेत्रक आते हैं? आप सभी को याद रखना है कृषि क्षेत्रक में आते हैं प्राथमिक क्षेत्रक। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अंतर्गत जो है कृषि क्षेत्रक आते हैं। किसके अंतर्गत? प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उन्नीस नंबर क्वेश्चन आप सभी के सामने, वस्तु विनिमय प्रणाली को कहते हैं। वस्तु विनिमय प्रणाली को क्या कहा जाता है? जो वस्तु विनिमय की प्रणाली है इस प्रणाली को कहा जाता है प्रत्यक्ष प्रणाली। क्या कहा जाता है? प्रत्यक्ष प्रणाली। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही ऑप्शन होगा। देखिए ये सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं और देखिए बीस प्रश्न ही आपके बहुविकल्पी में पूछे जाएंगे, लेकिन मैंने यहाँ पे बाईस क्वेश्चन ले रखे हैं ताकि दो एक्स्ट्रा भी आपको याद रहे, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो याद कर लीजिए, बहुत जरूरी है, ठीक है। बीस नंबर क्वेश्चन है, भारत में आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत कब हुई थी?
आर्थिक उदारीकरण जो है इसकी शुरुआत जो है भारत में कब हुई थी? तो आप सभी को याद रखना है। देखिए उन्नीस सौ इकतीस ऑप्शन दिया है, उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ इक्यानवे और उन्नीस सौ साठ। आप सभी को याद रखना है उन्नीस सौ इक्यानवे में जो है आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत हुई थी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, इक्कीस और बाईस नंबर क्वेश्चन भी देख लेते हैं, उसके बाद से हम वर्णनात्मक प्रश्न की तरफ चलेंगे, ठीक है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि विश्व व्यापार में भारत की भागीदारी कितनी है, ठीक है। विश्व के व्यापार में भारत की भागीदारी कितनी है, पूरा विश्व का जो व्यापार होता है उसमें भारत की भागीदारी कितनी है? तो देखिए आप सभी को याद रखना है एक परसेंट से भी कम, जो भारत की भागीदारी है ना एक परसेंट से भी कम है, ठीक है, देख सकते हैं आप लोग। तो देखिए बाईस नंबर क्वेश्चन है कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि विश्व व्यापार संगठन जो था इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अठारह में, उन्नीस सौ पंचानवे में, दो हज़ार एक में या दो हज़ार चार में? आप सभी को याद रखना है उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। I hope कि आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। ये सारे एमसीक्यू क्वेश्चन थे जो कि आपके बीस नंबर के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे और इन्हीं प्रश्नों में से पूछे जाएंगे, मेरी मुझे पूरा विश्वास है, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन जो है ना कई सालों से लगातार पूछे जा रहे हैं, तो आप सभी प्रश्नों को तैयार रखिएगा। तो देखिए दोस्तों अब हम लोग आ चुके हैं वर्णनात्मक प्रश्नों पर, और वर्णनात्मक में आपके टोटल चार प्रश्न पूछे जाएंगे और चार नंबर के पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इसमें भी हम महत्वपूर्ण चार प्रश्नों को ले रखे हैं, उन चार प्रश्नों को देखने के बाद से हम वर्णनात्मक सेकेंड टाइप के तरफ जो है बढ़ेंगे, ठीक है। तो इसमें जो है चार प्रश्न पूछे जाएंगे, चार नंबर के पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में। तो चार प्रश्न देख लेते हैं। पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न आपके पास है most important, very very important प्रश्न है दोस्तों, आप सभी लोग इस प्रश्नों को याद रखिएगा। प्रश्न है कि फ्रांस की क्रांति कब हुई, इसका कारण क्या था, ठीक है। जो फ्रांस की क्रांति थी वो कब हुई थी और इसका कारण क्या था, तो आप सभी को याद रखना है। देखिए इसका आंसर कैसे लिखेंगे दोस्तों, बहुत अच्छे ढंग से मैंने लिखा हुआ है, बहुत सिंपल भाषा में लिखा हुआ है ताकि आप आसानी से याद भी कर पाएंगे। स्क्रीनशॉट करके रख लीजिएगा या नोट बना करके रख लीजिएगा। देखिए इसका उत्तर लिखेंगे, फ्रांस की क्रांति सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुई थी। और किसके शासनकाल में? लुई सोलहवें के शासनकाल में हुई थी। ये भी अगर आप लिख देते हैं तो एग्जामिनर जो है देखेगा तो समझेगा कि बच्चा जो है पढ़ा लिखा है, ठीक है। यानी कि ये डेट के साथ साथ इसका ये भी बता रहा है कि किसके शासनकाल में ये क्रांति हुई थी। और देखिए इसके कारण की अगर बात करें तो इसका कारण निम्नलिखित है, इसके कारण को भी पूछा है प्रश्न में। इसके कारण में हम क्या लिखेंगे, चूंकि चार नंबर का प्रश्न है तो थोड़ा सा बड़ा तो होगा ही, ज़्यादा बड़ा नहीं लेकिन थोड़ा सा, और जो छह नंबर का है उसमें ज़्यादा बड़ा लिखेंगे। और कैसे लिखेंगे आपको मैं बताऊंगा बहुत सिंपल से, ठीक है। तो देखिए इसमें इसके कारण को हम यहाँ पे लिखेंगे तो कारण इसके मुख्यतः क्या थे कि कर वसूली जो है सही ढंग से नहीं हो रही थी, दोषपूर्ण था। तो इसी तरीके से देखिए पहले तो हम लिखेंगे सामाजिक असमानता, सामाजिक असमानता थी यहाँ पे, इसलिए जो है वहाँ पे फ्रांस की क्रांति हुई। तो देखिए फ्रांस की क्रांति का एक मुख्य कारण सामाजिक असमानता थी, सामाजिक के समाज के असमानता के कारण जो है फ्रांस की क्रांति हुई थी, ये एक महत्वपूर्ण कारण था। फ्रांस की क्रांति के समय फ्रांसीसी समाज में अत्यधिक असमानता व्याप्त थी, ठीक है।
यानी कि फ्रांस की जो क्रांति हुई थी उस समय में फ्रांसीसी समाज में क्या हुआ था, अत्यधिक असमानता व्याप्त हुई थी, फैली हुई थी। कुलीन तथा पादरी दो वर्गों में समाज बट चुके थे। दूसरे वर्ग में किसान तथा श्रमिक आते थे। जो ये वर्ग था ना समाज का, ये दो भागों में बट चुका था। कुलीन और पादरी एक तरफ थे और किसान और श्रमिक दूसरे वर्ग में आते थे, ठीक है। तो इस तरीके से तो प्रथम वर्ग वाले करों का भुगतान नहीं करते थे, यानी जो कुलीन और पादरी थे ये जो है करों का भुगतान नहीं करते थे और सारे करों का भार जो है किस पे आ जाता था, किसान और श्रमिकों पे आ जाता था। और यही कारण था कि हमारे पास फ्रांस की क्रांति क्रांति को देखना पड़ा, ठीक है। नेक्स्ट कारण इसका लिखेंगे हम दोषयुक्त शासन व्यवस्था, ठीक है, बहुत छोटे में लिखेंगे दोषयुक्त शासन व्यवस्था, यानी कि वहाँ की शासन व्यवस्था सही नहीं थी और इसी के कारण फ्रांस की क्रांति हुई। तो देखिए राजा देश का प्रधान था, राजा क्या था, देश का प्रधान था, पूरी प्रजा जो है उसकी आ, उसके अधीन थी, उसके अधीन में काम करती थी। नेक्स्ट है शासन के अंतर्गत करों की वसूल करने की प्रणाली जो थी अत्यधिक दोषपूर्ण थी। जो शासन था ना, शासन के समय में वह करों की वसूली जो है बिल्कुल अच्छे से नहीं कर पाते थे, जिससे फ्रांस के लोगों में असंतोष की भावना जाग उठी। यानी कि लोगों को प्रताड़ित करना, लोगों से ज़्यादा कर वसूल लेना, जिससे ज़्यादा नहीं लेना चाहिए उससे ज़्यादा ले लेना, यानी कि दोषपूर्ण व्यवस्था थी और इसके कारण जो है वहाँ के लोगों में असंतोष की भावना जागृत हुई और इन्होंने जो है फ्रांस की क्रांति को बढ़ावा दिया, ठीक है। तो आप लोगों को पता चल गया कि फ्रांस की क्रांति क्यों हुई थी और कब हुई थी और किसके शासनकाल में हुई थी, ये सारी चीज़ें आपको पता चल गई। इन सारी चीज़ों को डिट्टो लिख देना है। आपके जो क्वेश्चन में पूरे नंबर है, यानी आपके जो क्वेश्चन के पूरे पूरे नंबर है वो आपको आसानी से मिल जाएंगे, चार नंबर इसमें से कट नहीं सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे दोस्तों। ऐसे ही दूसरा प्रश्न जो कि आपके पास बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप लोग याद रखेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या है हमारे पास, वाणिज्यिक कृषि का क्या आशय है, ठीक है, जो वाणिज्यिक कृषि होती है इसका क्या आशय है, इसका मतलब क्या है। तो आपको उत्तर में लिखना है कि कृषि से अच्छी आय प्राप्त करने के लिए आधुनिक तकनीकों का बड़े स्तर पर प्रयोग करना वाणिज्यिक कृषि कहलाता है, ठीक है। वाणिज्यिक कृषि किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा देखिए, इसकी परिभाषा लिखी गई है कि अच्छी आय प्राप्त करने के लिए, यानी कि अच्छे इनकम को प्राप्त करने के लिए किसके माध्यम से, कृषि के माध्यम से, ठीक है। जो आधुनिक तकनीकें हैं उनको बड़े स्तर पर उपयोग करना ही हमारा क्या कहलाता है, वाणिज्यिक कृषि कहलाता है। बस जैसे अब देखिए इसके एग्जाम्पल जैसे लिख देने हैं, जैसे कि अधिक पैदावार देने वाले बीजों को लगाना, ठीक है, रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का प्रयोग करना और प्रयोग से विस्तृत उच्च पैदावार उगाना, ठीक है। इसका मतलब है कि हमारे पास वाणिज्यिक कृषि का अर्थ ये है कि हम जो है आधुनिक जितनी भी हमारी टेक्नोलॉजी है ना उनको बढ़ावा दे करके, उनका यूज करके हम अपनी इनकम को अच्छा बना पाएँ और कृषि में जो है हम लोग विकास कर पाएँ, इसका मतलब ये है, ठीक है। तो कीटनाशकों का प्रयोग करके प्रयोग से विस्तृत उच्च पैदावार उगाना ही हमारा क्या कहलाता है, वाणिज्यिक कृषि कहलाता है। ये एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं और आप, आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं, इसमें कोई बांधा नहीं है। अब देखिए लास्ट लाइन आपको लिखनी है, कृषि का वाणिज्यीकरण एक स्थान से दूसरे स्थान पर सिंचाई सुविधा और जलवायु आदि आदि के आधार पर भिन्न होता है, ठीक है। तो इससे भिन्न होता है, जलवायु आदि के आधार पर जो है भिन्न होता है, अलग अलग होता है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। वाणिज्यिक कृषि के आशय के बारे में आप लोग इतना अगर लिख देते हैं तो आपको पूरा पूरा चार नंबर मिल जाएगा, बिल्कुल भी आपको काटेगा नहीं एग्जामिनर, ठीक है। जो इसका अर्थ था वो यहाँ पे स्पष्ट हो रहा है, जो भी चीज़ें लिखनी थी हमने यहाँ पे कम शब्दों में लिख दिया है, फिर भी जो एग्जामिनर पूरा पूरा अंक देगा क्योंकि इससे उसको संतुष्टि मिल जाएगी, ठीक है। तो देखिए एग्जामिनर को संतुष्ट करना है तो राइटिंग अच्छी होनी चाहिए और आपकी जो स्किल होनी चाहिए क्वेश्चन के आंसर लिखने की वो बिल्कुल सटीक होनी चाहिए। जिस तरह से क्वेश्चन पूछा जा रहा है उस तरीके से आपको आंसर लिखना है। और बाकी किसी भी तरीके की प्रॉब्लम लगे दोस्तों आप लोग कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं दोस्तों। तो अब हम लोग देखने वाले हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन को। थर्ड नंबर क्वेश्चन आपको पता है कि वर्णनात्मक फर्स्ट में चार क्वेश्चन आएंगे। तो थर्ड नंबर क्वेश्चन है लौह खनिज तथा अलौह खनिज में अंतर बताइए, ठीक है। लौह खनिज और अलौह खनिज में अंतर बताना है तो आपको कैसे लिखना है, आपको लिखना है कि लौह तथा अलौह खनिज में अंतर जो है निम्नलिखित है, ठीक है, निम्नलिखित है। और एक कॉलम में बना दीजिएगा लौह खनिज, दूसरे कॉलम में अलौह खनिज, ठीक है। तो पहले में हमने बनाया सॉरी लौह खनिज, ठीक है। तो लौह खनिज किसे कहा जाता है, देखिए वह खनिज जिसमें लोहे का अंश हो उसे हम लौह खनिज कहते हैं, ठीक है, यानी कि लौह खनिज कहलाता है। लौह खनिज समझ में आ गया। और लौह खनिज की बात करें तो वह खनिज जिसमें लोहे का अभाव हो यानी लोहे की कमी हो उसे हम अलौह खनिज कहते हैं, ठीक है। आप सभी को समझ में आ गया कि लौह खनिज क्या होता है, अलौह खनिज क्या होता है। बहुत सिंपल भाषा में मैंने लिखा है ना, किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखिए उदाहरण में अगर बात करें तो लौह खनिज का उदाहरण क्या क्या हो जाएगा, अयस्क हो जाएगा, मैग्नीज हो जाएगा, निकेल हो जाएगा, कोबाल्ट हो जाएगा इत्यादि बहुत सारे तत्व आप लिख सकते हैं जो क्या किससे बने होते हैं, लोहे से बने होते हैं, लोहे लोहा का इसमें कुछ अंश होता है, तो ये सारे क्या हो जाएंगे, लौह खनिज कहलाएंगे। और लौह खनिज की बात करें तो जैसे सीसा हो गया जिसमें कि लोहा का प्रयोग नहीं होता है, जस्ता हो गया इसमें लोहा की कमी होती है, बॉक्साइट हो गया लोहा की कमी होती है, तो ये क्या हो गया हमारे अलौह खनिज हो गए। बस इतना ही समझना था। तो थर्ड नंबर क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सटीक है, चार नंबर आपको मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें तो चार नंबर क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन वर्णात्मक प्रश्न में का फर्स्ट टाइप का, ठीक है, अंतिम क्वेश्चन है चार नंबर वाले में का, ठीक ना। अंतिम क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सभी लोग याद रखेंगे। देखिए क्वेश्चन हमारे पास है कि अभ्रक की उपयोगिता को बताइए, भारत में इसके दो राज्य के नाम भी लिखिए, ठीक है। पहला प्रश्न है कि अभ्रक की उपयोगिता को बताना है, लास्ट में आपको लिखना है कि भारत के दो राज्य नाम बताइए जहां पे अभ्रक की मतलब उत्पादन होती है, ठीक है। तो देखिए अभ्रक में लिखना है, इसमें अभ्रक की उपयोगिता निम्नलिखित है, ठीक है। इनकी उपयोगिता हमें बतानी है तो लिखना है सबसे पहले कि अभ्रक की उपयोगिता जो है निम्नलिखित है और इनकी जो भी उपयोगिता है उनको लिखना है। बहुत सिंपल है, एक बार पढ़िए ना, सुनिए ना। पहला लगाकर लिखिएगा, इसका उपयोग बहुत से उद्योग में होता है, ठीक है। इसका उपयोग जो है कहाँ पे होता है, बहुत से उद्योगों में होता है। दूसरा है इसका उपयोग बिजली के उपकरणों में भी किया जाता है। जो बिजली बनती है ना, वहाँ पे बिजली के उपकरणों में भी, बिजली के जो भी सामान बनाए जाते हैं उनमें भी इसका यूज जो है अभ्रक का किया जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास, इसका उपयोग छोटे छोटे डायनेमो डायनेमो बिजली के मोटरों की सामग्री को बनाने में भी किया जाता है, यानी कि मोटर बनाने में भी इसका प्रयोग किया जाता है, डायनेमो बनाने में भी इसका प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग? अभ्रक का प्रयोग। तो इसकी उपयोगिता हो गई, बहुत सिंपल था ना कि आप बिजली के उपकरणों को बनाने में यूज करते हैं इसका, ठीक ना, उद्योगों में यूज किया जाता है। उसके बाद से डायनेमो और मोटरों में भी इसका प्रयोग किया जाता है। अब देखिए इसी प्रश्न में एक और भी प्रश्न पूछा गया था कि भारत में इसके दो राज्यों के नाम बताइए, यानी कि अभ्रक जहाँ पे उत्पादित होता है वहाँ पे के दो राज्यों का नाम बताइए। तो आपको ये लिखना है नीचे, भारत में अभ्रक के दो उत्पादक राज्य निम्नलिखित हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं या फिर आप लिख सकते हैं डैश दे करके लिख सकते हैं झारखंड एवं आंध्र प्रदेश हैं, ठीक है। तो आप लोग याद भी रखिएगा कि भारत के जो दो उत्पादक राज्य हैं कौन कौन से हैं, झारखंड है और आंध्र प्रदेश, झारखंड और आंध्र प्रदेश है, आप सभी को याद होना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गए हमारे चार प्रश्न जो आपके वर्णनात्मक टाइप नंबर फर्स्ट में आएंगे, यानी चार चार नंबर के ये प्रश्न आएंगे, ठीक है। अब हम बात करेंगे वर्णनात्मक में सेकंड टाइप के क्वेश्चन जो छः छः नंबर के पूछे जाएंगे, उन प्रश्नों को भी देख लेते हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं लेकर के आया हूं, एक बार लाइक कर दीजिए वीडियो को ताकि हमें मोटिवेशन मिले दोस्तों। एक बार जो है वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसी ऐसी वीडियोज आपको मिलती रहेंगी। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं वर्णनात्मक सेकेंड टाइप की तरफ। तो देखिए अगर वर्णनात्मक सेकंड टाइप के प्रश्नों की बात करें तो उनका मैं आंसर अभी नहीं लिखा हूँ, ठीक है। तो आंसर आपको चाहिए तो कमेंट में बता दीजिएगा, या फिर आप इन सभी प्रश्नों का आंसर जो है अपने क्वेश्चन बैंक से या फिर मोबाइल पे सर्च करके आप लोग इसे याद कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट अभी बता देता हूँ कि ये छः छः नंबर में पूछे जाते हैं और छः अंक के चार प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। वर्णनात्मक सेकंड टाइप में छः छः नंबर के चार प्रश्न पूछे जाते हैं, यानी कि टोटल कितने हो गए, चौबीस नंबर के प्रश्न यहाँ से आते हैं। तो पहला प्रश्न आप सभी के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मैं लिख दे रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ये कहा जा रहा है कि यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय में जर्मनी के एवं इटली के एकीकरण का क्या योगदान था, ठीक है। यूरोप के राष्ट्रवाद का जो उदय हुआ इसमें जर्मनी और इटली के एकीकरण का क्या भूमिका थी, क्या योगदान था, ये आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि लोकतांत्रिक शासन प्रणाली से होने वाले चार लाभ लिखिए, ठीक है। ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप सभी लोग इसे याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये भी, लोकतांत्रिक शासन प्रणाली से होने वाले चार लाभ, ठीक है, आपको याद रखने ही रखने हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि थर्ड नंबर क्वेश्चन है, विदेशी व्यापार का क्या आशय है। जो विदेशी व्यापार है ना, इसका क्या आशय है। देखिए ये क्वेश्चन लगातार कई सालों से पूछा जा रहा है, तो इसलिए इस क्वेश्चन को बहुत इंपॉर्टेंट समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, आप लोग विश्वास कीजिए ये प्रश्न कई सालों से पूछा जा रहा है। क्वेश्चन पेपर जब देखेंगे पिछले सालों का तो आपको पता लगेगा। अब देखिए इसके किन्हीं तीन लाभों का वर्णन भी करना है, तो लाभ भी याद कर लीजिएगा कि विदेशी व्यापार के लाभ क्या-क्या हैं, कौन-कौन से हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास चौथा है, भारत में उपभोक्ता आंदोलन की शुरुआत किन कारणों से हुई थी। जो उपभोक्ता आंदोलन था ना भारत में, इसकी शुरुआत किन किन कारणों से हुई थी, इसको भी आपको लिखना है। तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन होंगे और छः अंक के हैं तो थोड़े से बड़े बड़े क्वेश्चन के आंसर होंगे। तो आप सभी लोग जो है बड़े बड़े आंसर याद कीजिएगा, थोड़े से बड़े हो सकते हैं, अपने शब्दों में लिखने का प्रयास कीजिएगा, सारी चीज़ें हो जाएंगी। और सटीक जो भी क्वेश्चन में पूछा जा रहा है उसी का आंसर देने का प्रयास कीजिएगा, किसी और तरीके से किसी और शब्दों का यूज मत कीजिएगा जो कि क्वेश्चन से बाहर हो, मतलब क्वेश्चन में जो पूछा गया उससे अलग हो, ठीक है, ऐसा नहीं करना है। तो आप लोगों को जैसे मैंने बताया कि इस वीडियो में हमने क्या-क्या पढ़ लिया, हमने बहुविकल्पीय प्रश्न पढ़ा जो कि 20 नंबर के थे। हमने क्या किया कि 4 नंबर के 4 क्वेश्चन पढ़े जो कि आपके 16 नंबर के हुए वर्णनात्मक प्रश्न में। फिर वर्णनात्मक सेकंड टाइप में हमने पढ़ा 4 क्वेश्चन हमने बताया 6 नंबर के, यानी कि 24 नंबर आपके यहाँ से आ गए। बचे हमारे पास 10 क्वेश्चन, यानी टोटल मिलाकर के क्या हो जाएंगे, 70 नंबर के प्रश्न पत्र बन जाएंगे, ठीक है। 10 जो क्वेश्चन हमारे पास बचा हुआ है इसको भी मैं बताने जा रहा हूँ और इसको मैं एक क्वेश्चन पेपर में ही बताऊंगा, ठीक है। उस क्वेश्चन पेपर को देख करके उसी प्रश्न को आप लोग याद कर लीजिएगा, 100% की गारंटी है कि आपका 70 नंबर बिल्कुल पक्का होने वाला है। तो इस वीडियो में मैंने कहा भी था कि 70 में 70 नंबर की तैयारी होने वाली सिर्फ एक वीडियो के माध्यम से। तो इस वीडियो को आपको शुरू से लेकर के अंत तक देखना है और चलने वाली सारी सीरीज को आपको कंप्लीट करना है, ठीक है। ऐसी ऐसी वीडियोस आपको डेली मिलेंगी, ठीक है, अब लगभग डेली मिलेंगी, आपको हमेशा जो है तैयार रहना है, यानी कि जितनी भी क्वेश्चन बताए जाएं आप लोग तैयार करते जाइएगा। चलिए हम लोग देख लेते हैं कि 10 नंबर के जो मानचित्र संबंधी प्रश्न पूछे जाएंगे वो कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ये देखिए, ये 2023 का लगभग क्वेश्चन पेपर है और इसी में जो है मैं बता रहा हूँ कि आपका जो मानचित्र संबंधी प्रश्न है वो कैसे कैसे आएंगे, ठीक है। आपको लिखा हुआ है यहाँ पे मानचित्र संबंधी प्रश्न, ठीक है। आपको एक भारत का नक्शा दिया जाएगा और उसमें सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी, मतलब कि उसमें सारी चीज़ें आपको दर्शानी होगी और किस चित्र से, इस चित्र के द्वारा आपको दर्शाना है। अब अलग अलग भी हो सकता है, आपको हो सकता है कि 2025 के एग्जामिनेशन में ये चिन्ह जो है बदल दे, ठीक है। तो जो भी चिन्ह यहाँ पे बताएगा कि इस चित्र के द्वारा दर्शाइए तो उस चित्र के द्वारा दर्शाना है। पहला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि वह स्थान जहां सितंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, तो इसके लिए आपको आधा आधा यानी कि एक नंबर मिलने वाला है। आधा नंबर आपका इसका आंसर लिखने के लिए मिलेगा और आधा नंबर आप वहाँ पे प्रदर्शित करेंगे, यानी उस जगह का, उस जगह को जब आप प्रदर्शित करेंगे मानचित्र में तो आधा नंबर उसके लिए है, ठीक है ना। तो बात को समझ लीजिएगा। और इसका आंसर हो जाएगा कलकत्ता, ठीक है। कहाँ पे हुआ था यह अधिवेशन? कलकत्ता में। 1920 का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन जो है ये हुआ था कलकत्ता में। इसका सही आंसर हो जाएगा कलकत्ता, यानी आधा नंबर तो हमने कंप्लीट कर दिया और मानचित्र में आप भर करके आधा नंबर पा लीजिएगा, यानी एक नंबर इस क्वेश्चन का बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आएगा, वह स्थान जहाँ जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, तो इसका आंसर हो जाएगा अमृतसर, ठीक है। और इसमें भी आधा आधा, यानी कि आधा नंबर तो इसका आंसर लिखने के लिए और आधा नंबर को मानचित्र में दर्शाने के लिए, ठीक है। इसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है थर्ड नंबर, वह स्थान जहां महात्मा गांधी ने नमक कानून तोड़ा। तो नमक कानून कहाँ पे महात्मा गांधी ने तोड़ा? दांडी में। कहाँ पे? दांडी में। आप लोग याद रखेंगे दांडी में तोड़ा इन्होंने, ठीक ना। तो ये इसका आंसर हो गया, यानी आधा नंबर हमने कंप्लीट किया, आधा नंबर आप लोग मानचित्र में भर करके कंप्लीट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 4 नंबर वाला है, गुजरात का वह स्थान जहाँ किसानों के, किसानों ने सत्याग्रह आंदोलन किया, जहाँ पे किसानों ने सत्याग्रह आंदोलन किया था गुजरात में, वो उस स्थान का नाम बताइए। तो खेड़ा जिले में हुआ था ये आंदोलन, ठीक है। कहाँ हुआ था? खेड़ा जिले में। तो आप सभी को याद रखना है, खेड़ा जिले में ये आंदोलन हुआ था। हाँ, आधा नंबर का काम हमने किया, आधा नंबर आप कर सकते हैं। पाँच नंबर क्वेश्चन देखिए, वह स्थान जहाँ उन्नीस सौ उनतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, ठीक है। उन्नीस सौ उनतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन जो है लाहौर में हुआ था, यहाँ पे आंसर लिखा हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे आपके पांच अंक मिल गए। आपके इतिहास से सारे प्रश्न पूछे गए थे ना, ये सारे इतिहास के मानचित्र वाले प्रश्न थे। अब एक मानचित्र कार्य और आता है जिनमें आपके भूगोल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कैसे पूछे जाते हैं आइए हम बताते हैं। ये क्वेश्चन पेपर आप लोग याद रखेंगे, ये इसका स्क्रीनशॉट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई सालों से ये पूछा जाया पूछा गया है। आप लोग देख भी सकते हैं कि ये भी जो है ऑलरेडी ये क्वेश्चन पेपर में यानी आठ सौ पच्चीस ई जेड दो हज़ार तेईस का क्वेश्चन पेपर है और इसमें यही क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो आप लोग जो है इसका स्क्रीनशॉट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखिए जो आपके भूगोल से जो मानचित्र वाला आएगा वो कैसे आएगा, उसमें भी पाँच नंबर, देखिए पाँच नंबर इतिहास वाले मानचित्र वाला हो गया। अब सेकंड एक और आपको मानचित्र दिया जाएगा और उस मानचित्र में क्या करना होगा कि जैसे देखिए यहाँ पे उत्तर भारत की एक नदी इस चिन्ह द्वारा हमें वहाँ पे दर्शाना है, ठीक है। तो उत्तर भारत की एक नदी हमें बतानी है, उस नदी का नाम लिख दीजिएगा। नदी का नाम लिखेंगे तो आधा नंबर मिलेगा और आधा नंबर आप जब उसको स्पष्ट करेंगे अपने जो हम आपको मानचित्र मिलेगा, मानचित्र में इसी चित्र के द्वारा बनाना है, ठीक ना, यही चित्र आपको बनाना है तो आपको मिल जाएगा आधा नंबर, तो वहां पे एक नंबर मिल गया, ठीक है। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन है, एक ताप विद्युत केंद्र यानी कि इस इसके द्वारा, इस चिन्ह के द्वारा वहां पे स्पष्ट करना है। थर्ड नंबर है, भारत के पूर्वी तट का एक समुद्र पतन यानी बंदरगाह को दर्शाना है, किस चित्र के द्वारा, इस त्रिभुज के द्वारा, ठीक ना। इस त्रिभुज को बना करके वही वहीं पे कहाँ पे, बंदरगाह के जगह पे, जहाँ पे है भारत में जिस भी स्थान पे बंदरगाह है उसी बंदरगाह पे आपको दर्शाना है। जिस भी राज्य हो सकता है, शहर हो सकता है, जिला हो सकता है, तो वहाँ पे जा करके मानचित्र में आपको दर्शाना है, तो इससे आपको एक नंबर मिलेगा। नेक्स्ट चौथा नंबर है, चाय उत्पादक कोई क्षेत्र, मतलब चाय उत्पाद वाला कोई एक क्षेत्र जो है असम हो सकता है, यहाँ पे आंसर लिखा हुआ है असम, सही, बिल्कुल सही आंसर है, तो असम में आप ऐसे दर्शा सकते हैं, इसके लिए एक नंबर मिल जाएगा, ठीक ना। अगला है छत्तीसगढ़ की राजधानी नगर, मतलब छत्तीसगढ़ की जो राजधानी है उस नगर को ऐसे आपको दर्शाना है इस बिंदु के द्वारा, ठीक है ना, राय, रायपुर जो है। तो आप लोगों को जो है ये पाँच नंबर के प्रश्न यहाँ से हो जाएंगे, यानी एक नंबर यहाँ, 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 पाँच नंबर के प्रश्न यहाँ बन गए। पाँच नंबर भूगोल में, पाँच नंबर इतिहास में, यानी मानचित्र कार्य के लिए टोटल आपको दस अंक मिलने वाले हैं। आप सभी को जो है मैंने इस वीडियो में सत्तर नंबर पूरा करा दिया। आशा करता हूं कि आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। किसी भी तरीके की कोई दिक्कत हो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो आपको किस सब्जेक्ट पे चाहिए आप लोग कमेंट करके बताइएगा। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।